अधर महादीव, आप सभी का हमारे चैनल शिवकथा उपाय पर बहुत-बहुत स्वागत है मित्रों आप सभी जान दे हैं, 24 अगस्त को 57 माह की अंदिम अस्टमीति थी है अस्टमीति थी के इस महा उपलक्ष पर, महा सैयोग पर यदि आपके जीवन में दुख बहुत अधिक है दुख की समापती नहीं हो रही है, एक के बाद एक दुख बना ही रहता है तो ऐसी परिस्थिती में आप इस एक उपाय को करना अवश्य ही सुरू कर दीजिए सावन के समापन से पुर्व ही आपके जीवन में खुश्या आएंगी, इन 9 दिनों में आपको अपने जीवन में चमतकार देखने को मिलेगा पूछनिय पंडिची अपनी श्रीम शिव महा पुरान कता में बताते हैं कि नंदेश्वर शिव महापुरान की कथा में यह उपायल दिखा गया है कि प्रदोशकाल में अर्थात प्रदोशकाल के समय पर यदि आप दो जगहों पर दीपक लगाना शुरू कर देती हैं अस्टमी तिथी के दिन से ही तो सावन के समापन से पूर्व ही आपके जीवन के सभी दुख समाप्त होते हैं और आपके कामना महादेव अवश्य ही सुनते हैं प्रदोशकाल के समय पर महादेव मातापारवती स्वयम धर्ती पर भ्रहमन के लिए निकलते हैं और अपने भक्तों के कस्टों को दूर कर उनके जीवन में खुशाली लेकर आते हैं तो इसे समय पर यह दो दीपक का उपाय आपको कर लेना है पहला आपको दीपक जलाना है बेल पत्र के व्रक्ष के नीचे क्योंकि वहाँ पर स्वयम ही देवादी देव महादेव का वास माना चाता है तो आज से ही यानि की अस्टमी तिथी पर से ही आप एक दीपक बेल पत्र के व्रक्ष के नीचे लगाए और दूसरा दीपक अपने घर की चोखट पर यानि घर के मुख्य द्वार पर लगाना शुरू कर दे दीपक चाहे आटे का हो या मिट्टी का लंबी बाती का और शिद्देसी घी का ही आपको दीपक लगाना है महादेव की क्रपा से आपके घर में खुशाली आएगी और आपके चीवन से दुखदूर होंगे नंदिश्वर महादेव का नाम लेकर आप इस उपाय को अवशी ही करें आपकी कामनाफ को न होगी धन्यवाद दर्शे को मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए दोस्तों श्री शिवाय नमस्तो भ्याम हर हर महादेव हमारे चैनल को लाइक करें कमेंट करी और सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद